अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। तो ये देखिए जी सुबह सुबह हो चुका था कांड हमारा, पकने पकाना भी बाकी रह गया था। और मेरा जो मेरी जो वो वाली पुरानी वाली जो नवी वाली जो सीढ़ी थी वो ख़राब हो गई थी, तो हम लोगों को पुरानी वाली निकालनी पड़ी। उसका जो ये पाइप का अटैचमेंट होता है ना वो टूट गया था। एक्चुअली मैं वॉश कर रही थी ना तो उसको मैंने उठाया, ऐसे ही वो कटक करके टूट गया। और जी हम लोगों को फिर फटाफट से पका के जाना था मार्केट, Local market. हम लोग ना grocery shopping के लिए जा रहे थे, क्योंकि कभी-कभी हम लोग डी मार्ट में भी शॉपिंग कर लेते हैं। आप लोगों को व्लॉग्स में देखा होगा आपने, पिछले व्लॉग्स में मैंने काफ़ी शेयर किया है कि हम लोग grocery के लिए डी मार्ट जाते हैं, लेकिन एक्चुअली वो है ना थोड़ा सा हमारे घर से दूर पड़ता है, सो that's why हम लोगों को अर्जेंट में grocery चाहिए थी, तो हमने सोचा कि Local market ही चले जाते हैं। तो मैंने सोचा आप लोगों को भी विज़िट करा देती हूँ यहाँ का Local market कैसा है। यहाँ पे हर चीज़ मिल जाएगी आप लोगों को, कपड़ों से लेके, लेस से लेके, grocery से लेके, सब्जी सब्जी मार्केट से लेके सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा बहुत इजीली। मतलब वन वन प्लेस है ये पूरा, जिसमें हर चीज़ आपको अवेलेबल होती है। यहाँ पे देखें लेस वगैरह, सब्जी वगैरह यहाँ पे रखी हुई है। और यहाँ पे है ना कटलरी सामान भी मिल जाता है, जो रेडीमेड खाना होता है ना, जो बाहर से हम लोग खाने का लेके आते हैं, वहाँ वो भी दुकाना है। यहाँ पे गोश्त, मच्छी, हर चीज़ मिल जाती है। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा विज़िट करवा रही थी कि ये देखें यहाँ पे इस तरीके से कभी-कभी लेस वाले भैया भी बैठे होते हैं। और यहाँ पे वाइट लेस ना बहुत अच्छी वाली वैरायटी में मिल जाती है और कम प्राइस में भी मिल जाती है। मतलब पंद्रह रुपये पर मीटर, तीस रुपये पर मीटर, इस तरीके से भी मिल जाती है यहाँ पे। कभी-कभी होते हैं ये भैया, लेकिन हम लोगों को लेस पसंद नहीं आई, जो हम लोगों को मैचिंग चाहिए थी वो कलर की हमको मिली नहीं। और वाइट में देखें कितनी सारी वैरायटी है भैया के पास। तो इस तरीके से कभी-कभी है ना, आप ऐसा नहीं कह सकते कि रेगुलर है ना ये बैठे होते हैं भैया, या फिर कोई भी, जैसे कपड़े भी कभी-कभी इतने सुपर्ब क्वालिटी के मिल जाते हैं ना, इस तरीके से नीचे जो ये लोग बिछा के बैठते हैं ना, वहाँ पे कभी-कभी तो एकदम ब्रांडेड पीस भी मिल जाता है आप लोगों को, वो भी न्यू विद टैग। तो इस तरीके से यहाँ पे देखें सब्जी वगैरह हम लोगों को नहीं लेनी थी, grocery लेनी थी, तो हम लोग आगे की तरफ जा रहे थे। और यहाँ पे हर चीज़ मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। इसमें देखें आपको हर चीज़ दिखेगी, खाने की चीज़ से लेके गोश्त, मच्छी, मुर्गी, कपड़े, दुपट्टे, मैचिंग वेचिंग सब कुछ मिल जाता है यहाँ पे। हाँ जी तो मेरा जो गैस है ना सुबह सुबह ख़राब हो चुका था, इसलिए हमारा मगज़ भी ख़राब हुआ पड़ा था, क्योंकि पकाने का हमको, हमारा है ना पकाने का जो खाना था ना वो जल्दी हो गया था एटलीस्ट लेकिन फिर है ना मैंने सोचा कि उसको पहले मैं वॉश कर लेती हूँ पूरे किचन काउंटर को, उसके बाद मैं है ना थोड़ा सा रख दूँगी, थोड़ी सी गोश्त में है ना कसर थी अच्छे से गला नहीं था वो तो थोड़ा सा उसको गलाना और था। तो मैंने क्या किया, मैंने उसको रख दिया साइड में, मैं क्या पहले है ना इसको वॉश कर लेती हूँ, उसके बाद रख दूँगी, फिर बुरखा उरखा पहन ले पहन लूँगी, उसके बाद इतने में गोश्त भी हो जाएगा हमारा। तो मैंने इस तरीके से सोचा, लेकिन वो हो गया उल्टा। मेरा गैस बर्नर का वो जो पाइप का होता है ना, वो पाइप लगाने वाला ही टूट गया मेन तो उसका अब कुछ नहीं किया जा सकता। अब देखते हैं, हम लोग जाएँगे बर्तन वाले के पास, उसको पूछेंगे कि भाई क्या करना है। वो कुछ सजेशन करेगा, सजेशन देगा, उसके बाद देखते हैं कि क्या करते हैं हम लोग। और यहाँ पे रश देख रहे हो आप, कितना रश है। ये तो फिर भी बहुत कम है क्योंकि हम लोग जल्दी गए थे ना काम करके, क्योंकि grocery फिर बहुत सारी लानी होती है ना, तो पब्लिक के बीच में से निकलती <laughs> नहीं, निकले नहीं जाता, बहुत बहुत ज़्यादा रश होता है। यहाँ पे देखें मटन वगैरह आप लोगों को दिख रहे होंगे, बहुत पब्लिक होती है यहाँ पे। तो वीडियो भी है ना देखे कैसी आई थी, मैंने कैसे मुश्किल से शूट किया था कि बस पूछे नहीं आप। और देखिए आप लोगों को हर चीज़ मिल जाएगी यहाँ पे, बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ होती है और प्राइस भी कम होती है। ऑब्वियसली local market है, सब्जी मार्केट। तो जी मैं काफ़ी टाइम से है ना देख भी रही थी यहाँ पे, मैंने सोचा था कि मैं जब भी जाऊँगी ना local market तो वहाँ पे एक शॉप है भैया है ना, ऑनलाइन के जो वायरल प्रोडक्ट होते हैं ना वो सेल करते हैं। तो वो उस टाइम पे दुकान बंद थी जब मैं गई थी तब, तो मुझे वो भी लेना था क्योंकि हैंगर वगैरह मुझे है ना किचन का थोड़ा सा है ना लुक चेंज करना है। तो मैंने सोचा कि वहाँ से मैं वो सब कुछ भी ले लूँगी, उनको ऑर्डर दे करके आई थी मैं ऑलरेडी, तो मैंने सोचा वो भी ले लूँगी। लेकिन है ना भैया की दुकान पता नहीं उस टाइम पे बंद थी, शायद अजान का टाइम हो रहा था शायद इसलिए, पता नहीं मुझे, लेकिन है ना उनको मैंने ऑर्डर दे दिया था ऑनलाइन ही, फ़ोन पे वो ऑर्डर ले लेते हैं फिर ला कर रखते हैं और जी फिर उसके बाद है ना हमको बुला लेते हैं कि भाई आपका ऑर्डर आ गया है, आप आ जाओ लेने के लिए। तो मैंने हैंगर वगैरह किचन के लिए है ना कुछ मंगवाया था, वो सेल्फ़ वगैरह साइड में रखने के लिए किचन में को और भी मैं करने का सोच रही हूँ, लेकिन सब चीज़ें पहले आ जाए। मैंने मंगवाई थी नाइन्टी नाइन होलसेल से भी मैंने मंगवाई हुई है, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अगर आ जाएगी तो। मुझे कोलाब्रेशन का रिक्वेस्ट भी आया था नाइन्टी नाइन होलसेल से, तो मैं सोच रही थी कि कर लेती हूँ और किचन का सामान भी मेरा आ जाएगा और है ना, मुझे कोलाब्रेशन में भी मिल जाएगी। तो इस वजह से तो अब देखिए वो कब आएँगे प्रोडक्ट्स, उसके बाद ही मैं, मैं किचन में कवर कर पाऊँगी। तो यहाँ पे ये देखिए लेसिस कितनी प्यारी प्यारी आई हुई थी। मोस्ट ऑफली है ना वाइट में बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ आती है और मुझे वाइट लेसेस इतनी ज़्यादा पसंद, कुछ पसंद है बस बता नहीं सकती। और ये देखिए ये थैले पे से मैं है ना अपनी लेसिस लेती हूँ, जो भी आप लोगों को मैंने पिछले वीडियो में लेसिस दिखाई है ना, वो सब मैंने इसी थैले से लिए है। भैया ने है ना बहुत अमेजिंग अमेजिंग वाली वैरायटी होती है इनके पास। ये देखें ये वाली लेस भी मैंने आपको बताई हुई है, ये वाली भी बताई हुई है। तो जब मेरे कपड़े अभी तक सिल के नहीं आए, आ जाएंगे ना फ्रॉक्स जो मैंने आप लोगों को दिखाए थे वीडियो में, वो फ्रॉक्स जब सिल के आ जाएंगे तब मैं आप लोगों को पूरी डिटेल बताऊंगी कि मैंने किस तरीके से लेसेस लगवाई हैं और किस तरीके से है ना ये लेसेस अलग अलग तरीके से आप लगवा सकते हैं, किस तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है उसको। और यहाँ पे देखिए वेडिंग सीज़न चल रहा है तो इस वजह से अच्छे अच्छे है ना फैब्रिक्स भी आए हुए थे यहाँ पे। हम लोगों ने भी काफ़ी लिए हैं, लेकिन अभी हमारे घर में कुछ फंक्शन है नहीं, सो that's why है ना हम लोगों ने कुछ लिया नहीं यहाँ से। लेकिन हम लोग मोस्ट ऑफली यहीं से लेते हैं, मैचिंग वगैरह और नेट वगैरह सब कुछ बहुत अच्छी अच्छी वैरायटीज़ होती है। और हम लोग ये देखिए ये वाले कपड़े के ऊपर हम लोग लेस ले रहे थे, ऐसा आप लोगों ने मेरा भी देखा होगा मैं पिछली वीडियो में, लेकिन ये मेरी मदर इन लॉ का है, वो मेरा था, सो इस पे लेस मिल ही नहीं रही थी, मुझे मिल गई थी thank God. तो grocery shopping करने के बाद हम लोग जी घर चले गए थे। घर के घर में है ना फिर मैंने थोड़ा सा grocery को सारा जमाया रखा, अपना काम किया भाई <laughs> पकाया किया। और जी अब है ना घर चलते भाई, मैं बहुत थक गई थी। ये लेस कितनी प्यारी लग रही है ना। हाँ जी, तो ये देखे कपड़े बिछा लेंगे पहले, जो हम लोग सामान लेकर के आए थे grocery से वो सारा सामान अब हम लोग रख लेंगे डब्बों में जिसमें हम लोग रखते हैं। ठीक है, मैं पैकेट के साथ ही रख लेती हूँ क्योंकि वो उससे है ना जल्दी ख़राब नहीं होते, मुझे ऐसा लगता है। अब पता नहीं क्या है नॉर्मल, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पैकेट के साथ रखने से ना वो ख़राब नहीं होते हैं। और इस तरीके से टूटा हुआ पैकेट मैं इस तरीके से फोल्ड करके रख देती हूँ, जिससे उसमें ना एयर नहीं जाती है और अच्छे से वो निकलता नहीं है, मतलब चीज़ें बाहर नहीं आती। तो यहाँ पे ना शक्कर भी फिर मैंने ना पाँच किलो थी तो मुझसे उठाई नहीं जाती, तो मैंने अपनी नंद की हेल्प ली और फिर उसको है ना इस डब्बे में डाल लिया। और जो पुरानी वाली शक्कर थी वो मैंने निकाल के अलग रख ली ताकि वो पहले यूज़ हो जाए, उसके बाद ये यूज़ हो। तो मैंने इसको भी थैली में ही रखा है क्योंकि फिर कीड़ियाँ वगैरह लग जाती है। और जी अब चेक करें आप लोग मेरा ट्रांजैक्शन <laughs> मैंने कितनी आ, कितनी मेहनत से किया है ये सब देखे आप लोग। अलग अलग एंगल से मैंने शूट किया हुआ है लिटरली। अगर आप लोगों को समझ आए या फिर पसंद आए ना तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके लाजमी बताना तो मैं और भी मेहनत करके है ना इससे भी अच्छी है ना एंगल से वीडियोस लूँगी। और ये देखिए हाय चेक किया आपने मेरे <laughs> एंगल्स तो सिर्फ़ और सिर्फ मैंने है ना एंगल्स चेक करने के लिए ये वाली वीडियो बनाई। इसका कुछ मकसद नहीं है, सिर्फ मैं है ना ये सारा कुछ रख दी थी तो मैंने उसी के साथ साथ है ना शूट भी करती गई मैं कि मैं देख लेती हूँ कि मुझे आता है कि नहीं आता है। मैंने काफ़ी यूट्यूबर्स को देखा है कि अलग अलग एंगल से वो लोग शूट करते हैं और उनके है ना व्यूज़ भी अच्छे आते हैं और अच्छा भी लगता है देखने में, बड़ा अट्रैक्टिव लगता है भाई ये। आ, मैंने भी खुद एडिट करके फिर देखा ना तो मुझे लगा कि हाँ भाई सही चीज़ है एकदम। आ, ऐसी बनाऊंगी अब मैं फ्यूचर में ऐसी कोशिश करती रहूँगी ताकि मैं और है ना शार्प हो सकूँ। मुझे नहीं पता अभी ये कैसी लग रही है आप लोगों को। आ, तो जी मुझे कमेंट करके लाजमी बताना कि आप लोगों को ये अलग अलग एंगल से वीडियोस कैसी लग रही है। आ, मैंने बहुत मेहनत से बनाई है लिटरली एक ही फ़ोन से, वरना जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं तो ना उनके पास तो काफ़ी सारे फ़ोन होते हैं भाई। आ, उन लोगों के पास तो फ़ोन भी तीन चार होते हैं और ना लैपटॉप पे वो लोग एडिट करते हैं तो एक ही जगह पे एडिट भी कर लेते हैं। और ये देखिए जी चेक करिए बस आप। हाँ जी, तो ये डिश वॉशर है, ठीक है, इसको घर लाकर बनाना पड़ता है, तो इस तरीके से मैं इसको भी बना रही थी। आ, ये I think है ना, ये देखिए इस तरीके से ब्लैक लिक्विड है और उसी के साथ है ना वाइट कलर की कुछ आता है उसके साथ डालने के लिए। और मुझे नहीं पता उसको क्या ही कहते हैं, कुछ भी आइडिया नहीं है मुझे कि किस तरीके से बनता है कैसे बनता है, लेकिन इससे जो बर्तन धुलते हैं वाह जी वाह, मज़ा आ जाती है धोने में, आ, बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए जी, उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और मेरा ट्रांजैक्शन भी अच्छा लगा होगा। और अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, तो मैं और भी कोशिश करूँगी अपने स्किल को इन्हेंस करूँगी और ऐसे ही वीडियो अलग अलग एंगल से आप लोगों के लिए लेके आऊँगी। चलिए जब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहे, आबाद रहे, अपनी दुआ मुझे।